Baby dogecoin की लगातार पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, लेकिन प्राइस में इम्पैक्ट क्यों नहीं आ रहा है? तो वेल गाइस, इस वीडियो में आप सभी लोग का स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाले हैं baby dogecoin को लेकर मार्केट में बहुत ही पॉजिटिव न्यूज निकल के आ रहा है। और आज ऑल ओवर क्रिप्टो मार्केट की बात की जाए तो आज भी हमें मार्केट में करीबन 3.5% का डाउनफॉल दिखाई दे रहा है। बिटकॉइन फिर से डाउन हो चुका है, मार्केट पूरा ही डाउनफॉल में है, लेकिन baby dogecoin की लगातार पॉपुलैरिटी बढ़ते जा रही है। एक एक पॉजिटिव न्यूज निकल के आ रही है। आपको मैं स्क्रीन पे एक स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, उस पर baby dogecoin इंडिया में ट्रेंडिंग कर रहा है और शिबा इनु भी ट्रेंडिंग कर रहा है, यानी baby dogecoin हर एक कंट्री में ट्रेंडिंग पे आ रहा है। कल के वीडियो में मैं आपको दिखाया था कि baby dogecoin अमेरिका के ट्विटर पे बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में था और आज ये इंडिया में भी ट्रेंडिंग पे है। लोग baby dogecoin को मिस नहीं करना चाहते, जैसे बहुत सारे लोग ने शिबा इनु को मिस कर दिया, वैसे baby dogecoin को लोग मिस नहीं करना चाहते। इसके लिए इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है और इसके होल्डर्स में भी बहुत ज्यादा ग्रोथ आ रहा है। इसके करीबन 15 लाख प्लस होल्डर्स हो चुके हैं, यानी इसने होल्डर्स के मामले में शिबा इनु को पीछे छोड़ दिया है। शिबा इनु से 3 लाख ज्यादा इसके होल्डर्स है। शिबा इनु को मार्केट में आए 2 साल हुआ है और baby dogecoin का सिर्फ 1 साल हुआ है, लेकिन पॉपुलैरिटी में सबसे आगे निकल गया है baby dogecoin. और एक बंदा है SEO नाम से, जो कि क्रिप्टो का अपडेट देता है डेली, और उसके करीबन ट्विटर पे 4 लाख फॉलोअर्स है और वो लगातार back to back baby dogecoin को प्रमोट, और उन्होंने ट्वीट करके बताया कि baby dogecoin ने मेरी जिंदगी बदल दी, मैं सोचा भी नहीं था सपने में कि baby dogecoin मुझे ऐसा बना देगा। बाइनेंस के CEO CZ Binance को भी टैग करते हुए लिखा है कि क्या आप baby dogecoin को अपने एक्सचेंज पे स्वीकार करना चाहते हैं। तो ये भी एक baby dogecoin के लिए बहुत ही पॉजिटिव न्यूज है। उन्होंने baby dogecoin को बहुत ही ग्रेटफुल प्रोजेक्ट बताया है, स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी भी बताया है। ये baby dogecoin के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव न्यूज है। और आपको पता ही होगा कि 18 जुलाई को कॉइन मेटावर्स में एंट्री ले रहा है। मेटावर्स में एंट्री लेने से baby dogecoin की पॉपुलैरिटी और भी बढ़ जाएगी और भी इन्वेस्टर के तरफ आकर्षित होंगे और इस पे भारी इन्वेस्टमेंट होगा, होल्डर्स बढ़ेंगे। हो सकता है कि 2022 के एंड तक baby dogecoin में 2-0 या 3-0 किल हो सकता है baby dogecoin की, जैसे इसकी कम्युनिटी वर्क कर रही है उस पर डिपेंड करता है। और मैं आपको पिछले वीडियो में ही बताया था कि जो बाइनेंस का BSC daily है वो लगातार कोलेबोरेशन कर रहा है baby dogecoin का, हर एक न्यूज baby dogecoin से पहले BSC daily पहुंचा रहा है। उसने एक आर्टिकल शेयर किया है, उसमें 24 घंटे BNB चैन पे एक प्रोजेक्ट में देखा कि हाईएस्ट सोशल एंगेजमेंट वाला कॉइन कौन सा है पिछले 24 घंटे में, तो उसमें baby dogecoin नंबर 1 पे आया 8.5 मिलियन के साथ। और देखा जाए कि सबसे स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी किसकी है तो वो फर्स्ट नंबर पे आता है शिबा इनु और सेकंड नंबर पे आता है baby dogecoin, जो कि इसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है और ये शिबा इनु को भी ये पीछे छोड़ देगा आने वाले कुछ दिनों के अंदर। और हाल ही में baby dogecoin का खुद का स्वैप भी आने वाला है, baby doge स्वैप। लेकिन इनकी कम्युनिटी बहुत ही होशियार है, वो भी देख रहे हैं कि गिरे हुए क्रिप्टो मार्केट में अगर हम अपना स्वैप लाते हैं तो हमें प्राइस में कुछ इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा डाउनफॉल में है। अच्छे अच्छे स्टेबल कॉइन पूरा डाउन चले गए हैं, तो baby dogecoin एक मीम टोकन है, वो इतने गिरे हुए मार्केट में उतना उसके प्राइस में हाइप नहीं आ सकता, इसीलिए baby doge स्वैप को थोड़ा सा होल्ड किया गया है।
आने वाले कुछ दिनों के अंदर हमें देखने को मिलेगा। और अगर baby dogecoin की करंट प्राइस देखी जाए तो वो चल रही है INR में 0.6 टाइम 0 के बाद 10 के सीरीज में, जो कि इसकी रैंक हो चुकी है 231 और ये करीबन 3,60,650 वॉच लिस्ट में ऐड हो चुका है। 24 घंटे की ट्रेंडिंग वॉल्यूम की बात की जाए तो उसमें हमें करीबन 35% का उछाल ट्रेंडिंग वॉल्यूम ग्रीन में दिखाई दे रहा है। तो देखिए baby dogecoin हर बार एक नया उछाल लाना चाहता है मार्केट में, लेकिन नहीं आ पा रहा है because market down है। baby dogecoin लगातार कोशिश कर रहा है कि वो एक अपना नया ऑल टाइम हाई मारे, लेकिन मार्केट डाउन होने की वजह से वो नहीं मार पा रहा है। देखिए baby dogecoin होल्ड कीजिए। अगर आप baby dogecoin को बाय करना चाहते हैं तो आप एक बार रिसर्च कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ। आप अपने रिसर्च से बाय कीजिएगा क्योंकि क्रिप्टो मार्केट हाईली रिस्की है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हो वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।